बिस्मिल्ब रमारही मसलम वालेकूम विवारस मैं उनकुजार अली और आप देख रहे हैं देख देख रहे हैं देख्या नहीं है तो यह रेसिपी आपके लिए पहत्री है जल्दी एक तु बन जाएगी और इसमें इंग्रेडियेंट्स बहुत ही कम हैं तो चलिए से बनता है और कॉंसी इंग्रेडिस में एड हो जो है यहाँ पर हमने बेसन लिया है हाफ के जी बेसन को चान लेना है कि इसमें लंग से ना बना है तो बेसन को अलग से हम चान लेंगे तो व्योर्स यहाँ पर बेसन को हमने चान लिया है अभी करेंगे हम आगे का प्रासेस तो व्योर्स अभी आड़ करेंगे गी जैसर के बड़ी गर्मी है तो यह अभी पहले से ही मेल्ड हुई हुई है लेकिन हमने यहाँ पर गी यूज किया है आप आईर भी यूज कर सकते हैं लेकिन यह जो भी बीठी चीज़े होती है वो गी में अच्छी बनती है विए व्योर्स हमारा गी अच्छे से गरम हो गया अभी इसमें अट करेंगे बेसन और बेसन को भूण लेंगे यहाँ पर एक चीज़ का क्याल रखना है कि फिलैम बिलकुल लो रखना है अच्छे से मिक्स करेंगे यूर्स यहाँ पर हमें गी कम लग रहा है तो गी हम अट करेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से अच्छे से मिक्स करेंगे यूर्स चमाज भी बिलकुल चलाते रहना चाहिए अभी हमें माजी भूनना है अब इतना तेल डालने के बाद भी हमें ऐसे लग रहा है कि तेल कम है लेकिन बाद में आप देखेंगे कि तेल बिलकुल बाहर निकल के आएगा विवर तक्रिवन दस से बारा मिनट हमें हो गए है ऐसे चमाज चलाते लो फिलैम पे अभी आप देख सकते हैं कि बिलकुल आईल आना बाहर शुरू हो गया है आपको दिख रहा होगा आईल जो है बिलकुल यह लुकुट शेप में आ जाएंगे तो मधी दूसरी इंग्रेडियन्स हम आईल करेंगे तक ही तक ऐसे ही हमें चमाज चलाते रहना चाहिए अभी बिलकुल यह साफ्ट बनते जा रहे हैं आप देख सकते हैं कि आईल आजाइश हो गया है जादा हमें कलव नहीं करना है अभी इसमें हम आएट करेंगे चिनी यह हमने बेस्ट लिया था 1-2 kg तो चिनी भी 1-2 kg इस्तेमाल करनी चाहिए लेकिन चिनी हम कब इसमाल करने कि मीटा कुछ कम कातें तो इसाफ चिनी तकरिबन 300 ग्राम हम मेर्च कर रह यहां पर एक प्याली नारेल का पुरादा माशाला बहुत प्यारी सी खुश्कुल अभी से आना शुरू हो गई है तो यह अभी आड़ करेंगे मिल्क यहां पर यहां पर जब आप बेसन आपका आधा किलो है यानि 500 ग्राम है तो यहां पर दूद आपको डबल ले लेना चाहिए यानि एक लेटर दूद तो अभी आड़ करेंगे हम दूद दूद जो बेसन से डबल होना चाहिए अच्छे से मिक्स करेंगे यहां पर फिलेम थोड़ा मीडियम बखेंगे लो से ताकि अच्छे से वाइल हो जाए यहां पर हमने दूद कुछ ज्यादा डाला है आप कम भी डाल सकते हैं लेकिन इसलिए ज्यादा डाला है ताकि अच्छा सा फिलेवर है क्योंकि इसमें हम ट्राइय मिलक भी एट नहीं कर रहे है यहांनि मिलक पाउWDER भी इस्तमाल नहीं कर रहा है तो मिलक कुछ ज्यादा होना चाहिए ताकि फिलेवर जो है वो अच्छा है तुरिशे साफ़िशने से अभी मजीद जो है अच्छे से गाड़ा होगा यह तो व्योर्स इसी तरीके से चलाते रहे हैं आप मजीद गाड़ा करना है आप देख सकते हैं कि बिल्कुल हलवा बर्तन को छोड़ रहा है तो इसी तरीके से आपको मजीद गाड़ा करना है ताकि हमारी बर्फी जो एच्छे से बन पाए है यहाँ पर हम half tea spoon जो है इलाइची powder इस्तिमाल करेंगे ताकि अच्छा सा टेस्ट आए अच्छे से mix करेंगे तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारी बेसन अच्छे से पिल्कुल टेड़ी होने के मराहिल में यहाँ पर अभी चेक करेंगे चेक करने का तरीका यह है कि थोड़ा साथ आप यहाँ से ले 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 ऐसे आप देखें देख लें आप हाथ को यह चिपक नहीं रहे है इसका मतलब है यह बिल्कुल रेड़ी है बिल्कुल ही जो है यह हाथ को चिपक नहीं रहे है माशाला बहु बहुत ही जबर्दस दिखने भी बहुत खूशुरत है आप चाहिए तो इसमें कलर पगिरा आइड कर सकते हैं लेकिन हमने यहां पर कलर आइड नहीं किया है जो भी नेचरल कलर है हमने रहने दिया है यहां हमारी पेशन बिल्कुल रेडी हो चुकी है आप देख सकते हैं बिल्कुल ही बहुत जबर्दस पर पियारी सी खुश्वќब आ रही है तो अब हम निकाल लेंगे किसी अदि बनाएंगे तो अभी निकाल लेते हैं किसी और बर्टन में यूर्स अभी गरम है तो थोड़ी देर हम ठंडा रहने करेंगे उसके बहार हम बर्फी बनाएंगे तो उमीद करता हूँ कि आज की रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगा अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो kindly इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और जो दोस्त बिल्कुल नए हमारे चैनल पे तो बरहें मेरवानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ताके हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप दोस्तों तक पहुंच सके तो वीवर्स अभी बर्फी बनाना स्टार्ट करेंगे बिसमईल्ल All ав अरिम इसी तरीके से आपको बर्फी लेना है इसी तरीके томना कि गोल करेंगे पहले कि और इसको रहूँ है बोल्ट पैसे इसे आथ काई और इस तरीके दे Vince हाथ से थोड़ा प्रेस करेंगे आप देख सकते हैं माशाला हमारी परफी बहुत जबर्दस रेडी हो गई है इस तरीके से सारे बनाने हैं करेंगे बोर्ड पर प्रेस करेंगे वील की तरह ऐसे गुमाएं उसके बाद थोड़ा ऐसे हाथ से प्रेस करें इस तरीके से उसके साइडीएं जो हैं थो सिमूध कर ले इस तरीके से सारे बनाने हैं मैं तो रेजी व्यवियर्ज हमारी बेसल की बहुत थी बड़िया रेसीपी जोके बेसल की बर्ति परृप बोर्थी बिलको डेडी हो चुकी है दिखने में बहुत ही खुबसूरत और खाने में बहुत ही डिलेशियस जब भी दिल चाहे ये रेसिपी बनाएं बाजार को छोड़ें बाजार को बाई बाई करें क्योंकि बाजार से बहुत ही बढ़िया बनी है बहुत ही जबर्दस बनी है तो अपने बच्चों के लिए बन हैं बहुत ही जबर्दस रेसीपी है तीन से चार गिंग्रेडियेट्स में रेसीपी बनती है ज्यादा खर्चा भी इसमें नहीं है और जटबट बनने वाली रेसीपी है तो उमीद करता हूँ कि आज ची रेसीपी आपको जरूर बसंद आएगी तो इस वीडियो के साथ इस र जर देखने रेसीपी के साथ आपकी खिद्बत में हादरूंगा तब तक के लिए अपने दाओं में जरूर जाद रखिएगा खुदा हाफिज़